दोस्तों नमस्कार मैं मनोज सिवारी उत्तरपुर्वी दिल्ली का सांसत भी हूँ और मैं आप सब के दुआ से आप सब के अशिरवाद से मैं कोविट पोजिटिव होने के बाद 15 दिन के बाद मैं निगेटिव हूँ अभी कुरूंटीन में हूँ और इस दौरान जो लोगों की जितनी सेवा जुनकी जरूरते हैं वो अपने लोगों के द्वारा कर भिए रहा हूँ लेकिन ये मैं आप सबी से अपना अनुभोऄ शेयर करने जा रहा हूं जो मैं कोविट के दौराण खुद झेला हूँ और उसको कैसे जीता हूँ या जीत रहा हूं भी कुरंटीन में जेल रहा हूं तो मैं आप सभी से सभी लोग सहायता कर रहे हैं दूसरे की सहायता कर रहे हैं कोई oxygen के लिए परिशान है कोई दवाई के लिए परिशान है कोई बेट के लिए परिशान है कई कई लोगों के अपने चले गए हैं बहुत दर्दनाब कहानिया भी हैं लेकिन हम आपसे यह प्रात्ना करना चाहते हैं कि अगर आप किसी कोविड पैसेंट को हिल्प करना चाहते हैं तो पहला काम करें उसको कोई निगेटिव न्यूज ना दें कौन चला गया कौन कैसे गया यह उसको न बता है उसको अच्छी अच्छे समाचार बता है उसको खुशी की बाते बता है उनको रिकबरी की बाते बता है इतने लोग आज रिकबर कर गए यह अच्छा हो रहा है रिकबरी रिपोर्ट का अच्छा रिपोर्ट है लोग कोविड के बाद भी शुरक्षित होके निकल रहें तो उसको आत्मबल मिलेगा अधर्वाइज उसको निगेटिव समाचार और भी मार देगा कि दूसरी बात कि जब आप किसी कोविट पेसेंट को हेल्प करना चाहते हैं या अगर जो सुन रहे हैं उसमें कोई कोविट पेसेंट हों मैं कि तीन चार चीजे आप सब को बताना चाहता हूं कि पहला भाप जरूर लेना है कि भाप के लिए अगर भाप की मसीन हो तो ठीक बात है नहीं तो कोई बात ने अपने घर में चुले पे पानी गरम किया पतीला में उसको एक तोविल से ढका और उतारने के बाद और फिर टॉविल में मुह लगा करके भाप लेने में आपको आलस्य होगा आपको तरह तरह की मन होगे कि यार लो नरू जरूर लीजिए क्योंकि अगर सेनिटाइजर से हम हाथ साफ करते हैं सुरक्षित रहते हैं तो फेफडे का सेनिटाइजर भाप है मेरे दोस्तों भाप है मेरे दोस्तों इस्टीम है और इस्टीम भी लेने का तरीका है उसको य मुह से ले नाक से छोड़े और 10 बार नाक से ले मुह से छोड़े यह अगर आपने दिन में दो बार कर लिया तो बाती सब दवाईया एक तरफ ये इलाज एक तरफ पांच-छे दिन में आपको अराम हो जाएगा जिनको नहीं हुआ है वो भी ऐसा कर सकते हैं समस्ताओं की कोविड हो गाई नहीं दूसरी चीज हमें प्राणयाम जरूर करना है पालती मार के बैठ जाई और चार चीजे करिए सांस खीच के चाती में फुलाना फिर छोड़ देना और यह सांस खीच के और कर सकते हैं चोटा कर सकते हैं बड़ा कर सकते हैं तीसरी चीज कपाल भाती पालती मार में बैठाओं कपाल भाती यह आप जब करेंगे तो किसी का एक बार में 6-7 बार होता है आप इसको 20-25 बार कर सकते हैं बहुत स्वसंत तंत्र को मजबूत करता है और एक यह सिस्टम एक नाप से कि दूसरे से चोड़ना और फिर जिस से चोड़ना उसी से लेना आराम से लीजिए और फिर मतलब लीजी आराम से फिर फिर छोड़िए फिर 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 लीजिए इसको अनुलों विलों करते हैं यह बहुत फायदेमंद हैं और अगर सुबह कर सके तो नतिंग लाइक तैट तो मेरे दोस्तों इसके साथ थोड़ा सा एक एक आसन आता है जो आप लेड़ जाते हैं पेट के बल और ऐसे रखके और फिर आप इसे उठते हैं ना वह वाला वह भी आप दस बार कर लीजिए पंद्रा बार कर लिए पनी छमता बर इंज्वाय करिए आनंद में और हमेशा को सिसकर जो आप सोते हैं तो ऐसे नहीं सोना है तो सोते समय ऐसे सोगे अगर मानले किसी को अक्सीजन की जरूरत मितनी पड़ गई कि लगी रही है तो भी यह पूजिशन पुरा पैर फैला के ऐसे कर गी और ऐसे सो सकते हैं तो नथिंग लाइक यह मैंने किया और मैं बताओं आपको मुझे बहुत सारी दवाईयां नहीं खानी पड़ी जुक्कि में चार दिन ब कि अल्ला नबर मेरा और इसलिए मैं यह बात कह रहा हूं और इसके अलावे जिंक बीटामिन है बिटामिन-सी है यह जरूर लीजिए और इम्मूनिटी बुस्टर आपका इम्मूनिटी बुस्टर काढ़ा है आयृवेद है आप देखी अमलोग फिर आयृवेद पर गये है कुछ उसमें सत्य है वही चीज आज ले रहे इम्म्यूनीटी बढ़ाने के लिए वैक्सीन भी इम्म्यूनीटी बढ़ाता है इम्म्यूनीटी बूस्टर मतलब रोगों से लड़ने की अपनी शरीर की छमता तो मैं यह सब आप से शेर करना चाहता था क्योंकि पैनिक नहीं हो और उसके अलावे जो भी बाते हैं तो आपको इनों कोई हमारा प्रतनीदी होगा आपके आसपास नहीं तो आप हमें बताएं हम लोग समस्याओं का निदान करेंगे इम्मुनिटी बुस्टर में एक काढ़ा तो बहुत ही अच्छा है और जो आप खाना भी खाईए तो वह आप देख लिए कौन पौश्टिक खाना है आप किसी से बात भी कर सकते हैं खुद भी देख सकते हैं पौश्टिक आहार लेना है और साउधानी रखनी है पहले से ज यह संकट का समय है और यह पी कावर है इस पी कावर में आप 15-20 दिन एक महीना बचा लेंगे तो फिर फिर आगे बहुत अच्छा रहेगा हमने फर्स्ट फेज में करोना को हराया है यह दूसरा फेज है इसमें थोड़ा सा नहीं नहीं बाते हैं लेकिन पैनिक नहीं होना है सरकार सारी ब्यवस्ता कर रही है जो ऑक्सिजन की बीच में किलत होई उसको भी सरकार ने पूरा कर लिया है हम नरदर मोदी जी का धन्यवाद करते हैं वो हर अस्तर पर वो एक ऐसे व्यक्ति हैं जो बिना कहे काम करने में विश्वास रखते हैं तो हम सब को यह अपनी सतरक सकता रखनी है और मैं चुकि यह सारे अनुभों से गुजर के आप से बात कर रहा हूं तो आप सब इसको जरूर ध्यान देजिएगा इतनी चीजें ध्यान देने से हम बहुत जल्दी कोरोना पर विजय प्राप्त कर सकते हैं और मन में हमेसा अच्छा भावला यह अच्छा मन अच्छे विचार भी कोरोना को हराने में बहुत मददगार हो सकते हैं तो मेरा मन कर रहा था कि यह सब बाते में वीडियो में शेयर करो तो मैंने आप से किया इसमें जो अच्छी बात लगे आप ले लीजिएगा नमस्कार